नमस्कार साथियों, मैं मनीष मेवाल आप सभी का आपके अपने चैनल में तहे दिल से स्वागत और अभिनंदन करता हूं। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी शानदार, जबरदस्त और जिंदाबाद होंगे और आप सभी की जो तैयारियां हैं वो काफी बेहतरीन चल रही होंगी। तो हम लोग पढ़ रहे हैं सत्र 2023-24 के लिए कक्षा 12 की राजनीति विज्ञान। राजनीति विज्ञान में हम लोग पढ़ रहे हैं स्वतंत्र भारत की राजनीति का अध्याय 3, नियोजित विकास की राजनीति, politics of plan development, chapter number 3, और आज है उसका लेक्चर नंबर 4। चलिए आज के लेक्चर में हमें क्या पढ़ना है, आज टॉपिक दो ही है, एक है औद्योगिकरण की तेज रफ्तार, ठीक है। प्रथम पंचवर्षीय योजनाओं पर किन किन पर फोकस करा गया था वो हमने जाना। अब सेकंड जो 5 ईयर प्लान आएगा उसमें औद्योगिकरण पर या इंडस्ट्रियलाइजेशन पर ज्यादा फोकस करा जाएगा, वो हम आज जानेंगे। फिर बात करेंगे मुख्य विवाद, जो मेजर कंट्रोवर्सीज हुई थी वो क्या क्या थी, कौन सी दो बातों को लेकर के मेजर कंट्रोवर्सी हुई या मुख्य विवाद हुए वो जानेंगे। और आने वाले लेक्चर में फिर उनके परिणाम क्या हुए, उनके आउटकम्स क्या हुए, उनके रिजल्ट क्या आया, वो भी हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में जानेंगे। परंतु आज यही दो टॉपिक है। चलिए बात करें औद्योगिकरण की तेज रफ्तार। जब हम लोग आजाद हुए, हमारे सामने बहुत बड़ा सवाल था कि हम लोग किसकी तरफ जाएं, हम पूंजीवाद की तरफ जाएं, हम समाजवाद की तरफ जाएं, हम कृषि पे ज्यादा खर्चा करें, हम उद्योगों पे ज्यादा खर्च करें, ऐसा ख-, हमारे जो सवाल है वो बने रहे। प्रथम पंचवर्षीय योजना जब आई, उस प्रथम पंचवर्षीय योजना में मुख्यतः जो फोकस करा गया, जो मेन केंद्र के बिंदु रहे कि यहाँ पर हमें ध्यान देना है, वो था भारत को गरीबी से बाहर निकालना, लोगों की बचत बढ़ाना, बचत कैसे बढ़ेगी, लोगों की आय बढ़ेगी, उनको अच्छा रोजगार देना, और कृषि पे मुख्य से विकास करना, क्योंकि कृषि का विकास अत्यधिक जरूरी है, क्योंकि 85% तक की जो आबादी है वो कृषि पर निर्भर है, 70 से 75, 85% तक की जो आबादी है वो कृषि पर निर्भर है। परंतु जब सेकंड 5 ईयर प्लान आता है 1956 से 1961 तक का जो द्वितीय पंचवर्षीय योजना लागू होती है, तो उसमें यह बोला गया कि हमें कृषि के साथ साथ औद्योगिकरण पर ज्यादा फोकस करना चाहिए। और आगे जाकर के यही एक बड़ा मुख्य विवाद बन जाता है कि कृषि बनाम औद्योगिकरण, हमें उद्योगों पे ज्यादा खर्चा करना चाहिए या हमें कृषि पे ज्यादा खर्चा करना चाहिए, एग्रीकल्चर वर्सेस इंडस्ट्री, कौन सा ज्यादा बेहतर है, एग्रीकल्चर ज्यादा बेहतर है या इंडस्ट्री ज्यादा बेहतर है। तो सेकंड 5 ईयर प्लान में जो योजना को तैयार करी जा रही है अर्थशास्त्रियों द्वारा, वो ज्यादा फोकस किस पे कर रहे हैं, औद्योगिकरण पे कर रहे हैं। तो हम देखेंगे कि सेकंड 5 ईयर प्लान के बाद क्या होता है, औद्योगिकरण की जो रफ्तार है वो तेज हो जाती है। दूसरी पंचवर्षीय योजना में भारी उद्योग के विकास पर जोर दिया गया, तो दूसरी पंचवर्षीय योजना में हैवी इंडस्ट्रीज पे ज्यादा फोकस करा गया कि क्या करी जाए, हैवी इंडस्ट्री जो भारी उद्योग है वो लगाया जाए, इन पे ज्यादा सरकार ने फोकस करा है, इनके विकास पे सरकार ने ध्यान दिया है। पीसी महालनोबिस के नेतृत्व में अर्थशास्त्रियों और योजनाकारों की एक टोली ने यह योजना तैयार करी। इंपॉर्टेंट बात है कि सेकंड 5 ईयर प्लान, दूसरा पंचवर्षीय योजना किसने तैयार करा है, पीसी महालनोबिस ने तैयार करा है। किसने तैयार करा है, पीसी महालनोबिस। ये पीसी महालनोबिस है, ये भारत के एक अर्थशास्त्री है, सांख्यिकीविद रहे हैं, ठीक है। और अगर आप लोगों ने कक्षा 11 की अर्थशास्त्र पढ़ी हो, अगर आपके साथ पॉलिटी के साथ साथ अर्थशास्त्र भी है, तो आपने जरूर इन क्लास इलेवंथ में इनके बारे में पढ़ा होगा, बहुत अच्छे से पढ़ा होगा। पूरा एक इनके ऊपर पेज लिखा हुआ है कि इन्होंने कहाँ से पढ़ाई करी, क्या करा, सारा इनका जो है वो आप पढ़िएगा।
और अगर आपने इको ले रखी है तो, नहीं ले रखी तो कोई बात नहीं, मत पढ़िएगा। वैसे मेरा एक जनरल सा मानना ऐसा है कि अगर कोई बच्चा पॉलिटी पढ़ता है उसको इको पढ़नी चाहिए <laughs> और कोई इको पढ़ता है उसको पॉलिटी पढ़नी चाहिए, क्योंकि इकोनॉमिक्स को, अर्थशास्त्र को पॉलिटी का मतलब आप कह सकते हैं कि बेस कहा जा सकता है। बेस है, इकोनॉमी अच्छे से रहेगी तो पॉलिटी ऑटोमेटिकली अच्छे चलती रहेगी, तो दोनों साथ में सब्जेक्ट रहे तो अच्छा रहता है। तो पीसी महालनोबिस जैसे बड़े अर्थशास्त्रियों और उनके साथ और योजनाकारों ने मिलकर के इस योजना को तैयार करा है। इस वाली जो फाइव ईयर प्लान है इसको तैयार करा है। पहली योजना का मूल मंत्र था धीरज। देखिए पहली जो योजना थी उसका क्या रखा गया, पेशेंस, कि हमें क्या रखना है, पेशेंस हम लोगों को रखना है, हमें धीरज रखना, हमें शांत तरीके से काम करना है। जैसे कुछ अर्थशास्त्रियों ने यह भी कहा था कि शुरुआती दो दशकों में सरकार का जो विकास का नजरिया होना चाहिए वो स्लो मोड पर होना चाहिए, तेजी से विकास भारत की अर्थव्यवस्था को नुकसान दे सकता है, ये हमने पढ़ा है। तो जब पहली प्रथम पंचवर्षीय योजना पर जो मेन फोकस है वो किस पर है, धीरज पर है, पेशेंस पर है कि धीरे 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 काम करना है। लेकिन दूसरी योजना की कोशिश तेज गति से संरचनात्मक बदलाव करने की थी, और जो दूसरी पंचवर्षीय योजना है उसमें जो मेन फोकस करा गया है वो किस पर, तेज गति से संरचनात्मक बदलाव, मतलब फास्ट स्पीड से हम लोग क्या करें, हमारा जो स्ट्रक्चर है उस स्ट्रक्चर में बदलाव लेकर के आए। हम कृषि के साथ साथ हम उद्योगों पर भी खर्चा करें, हम सर्विस सेक्टर जो सेवा क्षेत्र है उस पर भी हम लोगों को खर्चा करना चाहिए। इसके लिए हर संभव दिशा में बदलाव की बात तय की गई थी। अब देखो, अब आपको जो आप अपना जो आइडिया है उसको चेंज कर रहे हैं, आप कृषि से आप उद्योगों की तरफ जा रहे हैं, आप कुछ बदलाव लेकर के आना चाहते हैं और उन बदलाव के लिए आपको कुछ ना कुछ प्रयास करने पड़ेंगे, कुछ चेंजेस करने पड़ेंगे, वो चेंजेस के लिए सरकार तय थी। सरकार ने देसी उद्योगों को संरक्षण देने के लिए आयात पर भारी शुल्क लगाया। देखिए, अब सबसे इंपॉर्टेंट बात आप यहां पर समझने की कोशिश करिए कि 1947 में हम आजाद होने के बाद भारत के सामने दो मॉडल रहे, समाजवाद या पूंजीवाद। भारत ने दोनों को ही ठुकराया और दोनों का मिश्रण अपनाते हुए मिश्रित अर्थव्यवस्था को अपनाया। परंतु 1947 से लेकर के उन्नीस सौ इक्यानवे तक भारत मिश्रित होते हुए भी समाजवाद की तरफ झुकाव होता। क्यों झुकाव होता, उस चीजों को समझिए। सबसे पहले अगर उन्नीस सौ इक्यानवे तक की मैं बात करूं तो भारत ने जो अपनी अर्थव्यवस्था है, भारतीय अर्थव्यवस्था कैसी अर्थव्यवस्था थी, बंद अर्थव्यवस्था थी बच्चों। कैसी अर्थव्यवस्था थी, बंद अर्थव्यवस्था थी। अब ये बंद अर्थव्यवस्था क्या होती है, अब देखो फिर वापस इकोनॉमिक्स काम आ गई ना। अब जो बच्चा ट्वेल्थ में इकोनॉमिक्स भी पढ़ेगा ना, समष्टि में पूरा चैप्टर है बंद अर्थव्यवस्था का, ठीक है ना, क्लोज्ड इकोनॉमी का, वो पूरा चैप्टर पढ़ेगा तो उसको यहाँ पे समझाने की ज्यादा आवश्यकता नहीं होगी और उसकी और गहराई में जाकर के वो समझ सकता है। पर सीधा सा अगर मैं कहूं बंद अर्थव्यवस्था का मतलब क्या है कि ना बाहर से कोई कंपनी आएगी, ना बाहर से कोई सामान आएगा और ना हम यहाँ से कुछ भेजेंगे, मतलब सब कुछ हमारे अंदर ही अंदर चलेगा। अब बाहर से जब कोई कंपनी नहीं आएगी, दूसरी बाहर से कोई कंपनी, जैसे मान लो कि अमेरिका की कंपनी है, अब अमेरिका की कंपनी, जापान की कंपनी, ब्रिटेन की कंपनी को हमने यहां पर आकर करके अपनी फैक्ट्री लगाने से क्या कर दिया, मना कर दिया कि नहीं नहीं साहब, हम आपकी फैक्ट्री को यहां पर नहीं लगाने देंगे। क्यों नहीं लगाने दे रहे हैं? क्योंकि अमेरिका, ब्रिटेन, यूरोप की जो देश है, यूरोप के कंट्रीज है, वो काफी विकसित है, काफी डेवलप्ड है, उनके पास बहुत अच्छी टेक्नोलॉजी है, उनके पास खूब पैसा है, वो यहां पर आएंगे और सस्ते में अपने सामान बना कर करके क्या करेंगे, पूरी दुनिया में बेच देंगे। और जब वो यहां पर सस्ते में सामान बनाएंगे तो जो देश के उद्योग है, जो देश के उद्योग है वो तो बर्बाद हो जाएंगे। वो ऑटो पहले से डाउनफॉल पर थे। क्यों? क्योंकि ब्रिटिशर्स ने उनको बर्बाद कर दिया। और अगर अभी भी भारत सरकार उनको समर्थन नहीं करेगी तो वो बिल्कुल ही खत्म हो जाएंगे और फिर से पूरी भारतीय अर्थव्यवस्था पर किसका दबदबा हो जाएगा? जो फॉरेन की कंपनियां हैं, जो बाहर की कंपनियां, उन कंपनियों का क्या हो जाएगा? दबदबा हो जाएगा। इसलिए सरकार ने कहा कि हमारी अर्थव्यवस्था बंद रहेगी, हम किसी को बाहर से हमारे देश में कंपनी लगाने नहीं देंगे। इसके अलावा कि अगर जैसे मान लीजिए कि अमेरिका अपना सामान यहां पर भेज रहा है, इंडिया में भेज रहा है, तो यहां पर क्या होता है, जब भी बाहर से कोई सामान आता है, मतलब हम इंडिया है, मतलब वो सामान बाहर से आया, मतलब हमने मंगवाया, आयात हुआ, आया हमारे पास वो सामान आया, तो जब भी बाहर से कोई सामान आता है तो उस पर टैक्स लगाया जाता है, उसको हम लोग कहते हैं आयात शुल्क, और इंग्लिश में उसे कहा जाता है बेटा टैरिफ। ये क्लास टेंथ की इकोनॉमिक्स में आप लोगों ने जरूर पढ़ा होगा, आयात शुल्क, ठीक है। टैक्स लगाया जाता है कि भाई आप हमारे देश में सामान भेज रहे हो इसलिए हम आपसे टैक्स वसूल रहे हैं उस कंपनी से। अब क्या होता है कि सरकारी जो आयात शुल्क है अगर ज्यादा लेती है, अब मान लो कोई सामान सौ रुपए का था, सरकार उस पर पचास रुपए आयात शुल्क ले लेती है, वो सामान डेढ़ सौ का हो गया और वो हम उपभोक्ता तक पहुंचते पहुंचते उसमें लोगों का प्रॉफिट जुड़ते जुड़ते वो सामान पांच सौ का हो जाएगा। परंतु अब वो सामान क्या हो गया, महंगा हो गया, और महंगा हो गया इसका मतलब क्या होगा, लोग खरीदेंगे नहीं, और जब बाहर की कंपनी का नहीं खरीदेंगे तो हम किसका खरीदेंगे, हमारे देसी उद्योगों का सामान खरीदेंगे। तो सरकार ने बाहर की कंपनियों का भारत में दबदबा बनाने से रोकने के लिए क्या करा, देसी उद्योगों को संरक्षण देने की शुरुआत करी। और कैसे करी, आयात पर भारी शुल्क लगाया, कोटा निश्चित करा कि भाई इतना ही सामान बाहर के देशों से आएगा, इससे ज्यादा सामान बाहर से नहीं आएगा। ये सब कुछ क्लास इलेवेंथ की इकोनॉमिक्स में बड़े ही अच्छे से बता रखा है, पूरी एक किताब है उसमें अच्छे से बता रखा है। और Class-12th की व्यष्टि समष्टि तो काफी बेहतरीन किताबें हैं। संरक्षण की इस नीति से निजी और सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योगों को आगे बढ़ने में मदद मिली। और जो संरक्षण की जो नीति है, ये जो बचाने की जो नीति है, इससे जो निजी और जो सार्वजनिक क्षेत्र के जो उद्योग है, ठीक है, अब यहाँ पर सरकार सिर्फ और सिर्फ जो सरकारी उद्योग है उन्हीं को बचाने की काम नहीं कर रही, प्राइवेट वालों को और सरकारी दोनों उद्योगों को बचाने का काम कर रही है। क्योंकि बाहर से जब कंपनी नहीं आएगी तो यहाँ पे प्राइवेट वाले का कोई बिजनेस है वो भी चल जाएगा और सरकार का जो बिजनेस है, सरकार की जो इंडस्ट्री, सरकार के जो उद्योग है वो भी चलेंगे। यहाँ पर मैं आपको और बात बता दूं, सरकार ने उन्नीस सौ इक्यावन के बाद से काफी ऐसी पॉलिसियां भी लगाई कि लघु उद्योगों को बचाने के लिए सरकार ने बहुत काम करा है। लघु उद्योग और बड़े उद्योगों में क्या अंतर होता है बेटा, पूंजी के निवेश पर आधारित होता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लो कि एक करोड़ रुपए तक, अगर एक करोड़ रुपए तक की किसी भी कंपनी की पूंजी है तो वो क्या कहलाएगा, वो लघु उद्योग को कहलाएगा। और एक करोड़ से ज्यादा आपने पूंजी का निवेश कर रखा है तो वो क्या कहलाता है, बड़े उद्योग कहलाते हैं। इसकी एग्जैक्ट क्या अभी चल रही है, कितना सरकार ने तय कर रखा है, वो आप एक बार सर्च कर लीजिएगा। बाकी लगभग लगभग एक करोड़ के आसपास ही है, मतलब एक करोड़ तक की मेरी पूंजी है, मैं लघु उद्योग में आ रहा हूं, तो उस समय तो पांच लाख ही थी, उस समय के पांच लाख बहुत बड़ी बात थी। तो सरकार ने यह कह रखा था कि कुछ वस्तुएं भारत में भी कुछ वस्तु सिर्फ और सिर्फ लघु उद्योग वाले ही बनाएंगे कुछ वस्तु लघु उद्योग, जैसे मान लीजिए आज मेरी बहुत बड़ी कंपनी है, मेरी बहुत बड़ी कंपनी है, मैं बड़े उद्योगों में आ रहा हूं, मैं बड़ी इंडस्ट्री में आ रहा हूं, तो अगर वो सामान सरकार ने लघु उद्योग के लिए आरक्षित कर दिए, लघु उद्योग को कह दिया कि आप ही बनाओगे, वो सामान फिर मेरी कंपनी नहीं बना सकती। वो जो छोटे मोटे लघु उद्योग गाँव में बैठकर छोटे मोटे जो अपना बिजनेस चला रहे हैं उनको बढ़ाने के लिए सरकार ने ऐसा काम करा। तो सरकार ने फायदा देने की पूरी पूरी कोशिश उस समय करी है। चूंकि इस अवधि में बचत और निवेश दोनों ही बढ़ रहे थे, इसलिए बिजली, रेलवे, इस्पात, मशीनरी और संचार जैसे उद्योगों को सार्वजनिक क्षेत्र में विकसित किया जा सकता था। अब देखो इस समय में बचत भी बढ़ी है, ठीक है ना, क्योंकि किसी चीज में जब निवेश हुआ है तो उत्पादन बढ़ा, लोगों के पास रोजगार आया, रोजगार से आय आई, तो उनके पास बचत बढ़ना संभावना हो गई, निवेश भी बढ़ा। तो इस समय सरकार ने क्या करा, बिजली में, रेलवे में, इस्पात मतलब स्टील में, मशीनरी में और संचार मतलब कम्युनिकेशन में, इनमें सरकार ने सार्वजनिक क्षेत्र का विकास करा। मतलब इन सबको सरकार ने अपने कंट्रोल में रखा और इन क्षेत्रों का विकास करना सरकार ने शुरू कर दिया। ये एक इंडस्ट्री की तस्वीर आपको दिखाई गई है। दरअसल औद्योगिकरण पर दिए गए इस जोर ने भारतीय अर्थव्यवस्था के विकास को एक नया आयाम दिया। अब जो द्वितीय पंचवर्षीय योजना में जो मेन फोकस करा गया था औद्योगिकरण पर, इंडस्ट्रियलाइजेशन पर, इससे जो भारतीय अर्थव्यवस्था का जो विकास हो एक नया आयाम उसको मिला। मतलब कुछ नई बातें, कुछ नए चेंजेस, कुछ नए परिवर्तन आपको देखने को मिले। मतलब हम ये कह सकते हैं कि एक आप औद्योगिकरण से थोड़ी जो स्पीड है वो स्पीड बढ़ गई, क्योंकि देखिए कृषि में हम हजारों लोगों को रोजगार एक साथ नहीं दे सकते, परंतु औद्योगिकरण में अगर एक फैक्ट्री कहीं खुलती है, अगर कोई छोटा मोटा भी, मैं आपको सीधा सा बात बताता हूं, अगर एक गांव में भी अगर छोटा मोटा भी कोई व्यक्ति काम कर रहा है ना, अगर वो पांच लोगों को भी रोजगार देता है और ऐसे पूरे उस जिले में अगर पचास भी मान लीजिए, अगर पचास भी उस प्रकार के छोटे मोटे उद्योग चलते हैं ना, तो अगर आप पचास के साथ ढाई सौ लोगों को रोजगार मिल जाता है। तो उद्योग एक तो बड़े स्तर पर रोजगार देता है और फिर जो बड़े बड़े उद्योग होते हैं वो बड़े स्तर पर क्या करते हैं, उत्पादन करते हैं, जिससे काफी विकास होता है और अच्छी पूंजी हमें मिल जाती है। ये एक हमने देखा कि क्या पॉजिटिव पॉइंट हमारे उस समय सरकार के रहे, औद्योगिकरण किस प्रकार से आगे बढ़ा, परंतु हमारे कुछ समस्याएं भी उस समय सरकार को सामना करनी पड़ी। वो समस्याएं क्या थी वो देखिए। भारत प्रौद्योगिकी के लिहाज से पिछड़ा हुआ था और विश्व बाजार से प्रौद्योगिकी खरीदने में उसे अपनी बहुमूल्य विदेशी मुद्रा खर्च करनी पड़ी। देखिए प्रौद्योगिकी में सबसे इंपॉर्टेंट बात ये थी। अब देखो जब हम उद्योगों की बात करते हैं तो उद्योगों में बड़ी-बड़ी मशीनों की हम बात करते हैं, बेहतर टेक्नोलॉजी की हम लोग बात करते हैं, तो सवाल जो आता है वो टेक्नोलॉजी का आता है। और उस समय भारत के पास खुद की अपनी टेक्नोलॉजी नहीं थी, भारत के पास अपनी प्रौद्योगिकी नहीं थी, तो इसलिए क्या करना था उसको, अगर उसको देश के अंदर भी किसी चीज का उत्पादन करना था तो उसको बाहर के किसी बड़े देश से प्रौद्योगिकी खरीदनी पड़ती थी। तो उसको जो अपना काफी जो पैसा है ना वो क्या करना पड़ता था, उस पर खर्चा करना पड़ता था। मतलब सरकार का काफी जो बजट है वो किस पे जा रहा था, बाहर से टेक्नोलॉजी लेकर के आने पे, क्योंकि सरकार ने बाहर से कंपनियों को आने पर तो रोक लगा दी कि आप आ नहीं सकते हो। अगर बाहर से कंपनी आती तो साथ टेक्नोलॉजी लेकर के आ जाती, परंतु अब तो हम कह रहे हैं नहीं, सिर्फ हमें दे दो, आपको आना नहीं। ये एक बिल्कुल वैसा है कि मैं किसी दोस्त को बोलूं यार तू नोट्स की कॉपी दे दे, पर देख मेरे घर नहीं आना है, तो बोलेगा ठीक है भाई आजा नोट्स की कॉपी ले जा, और देख मेरे यहाँ पे वो पानी पताशे वाले लगता है तो पचास के पानी पताशे भी खुला करके जाना। बोले ठीक है भाई खुला करके जाएंगे, मतलब महंगा सौदा हो गया ना। तो वही बात है, भारत में बाहर से खरीदना शुरू करा तो महंगा सौदा हो गया। टेक्नोलॉजी हमारे पास नहीं थी तो उस टेक्नोलॉजी को खरीदने पर सरकार ने खूब पैसा खर्च करा। आज भी अगर आप एक चीज़ देखेंगे, हम कहते हैं चाइना हमसे आगे है, चाइना हमसे आगे है। एक्चुअल में चाइना के पास खुद की टेक्नोलॉजी है, वो हर जगह अपनी टेक्नोलॉजी डेवलप कर लेता है, और हमें टेक्नोलॉजी पर अभी भी कहीं ना कहीं, मतलब उस समय की तुलना में तो बहुत बेहतर स्थिति पर आज पहुंच चुके हैं, ठीक है ना, पर फिर भी हमें काफ़ी टेक्नोलॉजीज होती हैं जो बाहर के देशों से खरीदनी पड़ती है और सरकार को वहाँ पर पैसा खर्च करना पड़ता है। इसके अतिरिक्त उद्योगों ने कृषि की अपेक्षा निवेश को ज्यादा आकर्षित किया। अब देखो उद्योगों में क्या हुआ, ज्यादा निवेश हुआ, कृषि की तुलना में ज्यादा निवेश हुआ। देखो एक बात समझिएगा, कृषि में क्या है ना, कृषि में काफी चीजें है ना तय नहीं है। जैसे मान लीजिए आज मैंने खूब मेहनत करी, बारिश आई, फसल पूरी खराब हो गई, मैं बर्बाद हो गया। कभी सूखा पड़ गया, मैं बर्बाद हो गया। मतलब सब कुछ मेरे हाथ में नहीं है ना, सब कुछ मेरे हाथ में नहीं, कुछ प्रकृति के हाथ में है, कुछ नेचर के हाथ में है, बहुत सी ऐसी घटनाएं घट जाती है और जिससे कारण क्या होता है, जो किसान है वो कर्ज जाल में फंसता जाता है, बुरी स्थिति हो जाती है। कोई भी व्यक्ति खेती बाड़ी में निवेश नहीं करना चाहता था कि मैं, मैं खेती बाड़ी पे खूब पैसा खर्च कर दूं, परंतु उद्योगों में क्या था कि हर व्यक्ति को पता था कि अगर एक बार मैंने कहीं से कर्जा लेकर करके एक मशीन भी खरीद ली ना, तो वो एक मशीन दस मजदूरों का काम करेगी, मैं नौ मजदूरों को हटा कर करके एक मजदूर लगा कर करके उस मशीन से और उस मजदूर से खूब पैसा कमा लूंगा। तो लोगों का, उद्योगों ने क्या करा, ध्यान आकर्षित करा। इंडस्ट्रीज ने क्या करा, ध्यान आकर्षित करा कि नहीं नहीं साहब इंडस्ट्रीज बेहतर है, अगर पैसा लगाना है तो कहां पे लगाओ, उद्योग में लगाओ, कृषि में मत लगाओ, कृषि में तो हम तबाह हो जाएंगे, बर्बाद हो जाएंगे। तो अब इससे क्या हुआ, अच्छी बात यह हुई कि उद्योगों का विकास हुआ, बहुत अच्छी बात है, परंतु जब उद्योगों का ज्यादा विकास होने लगा, कृषि पे निवेश नहीं हो रहा था, तो उससे क्या हुआ, हमारे जो खाद्यान्न के सामान है, खाने पीने के जो सामान है, वो धीरे धीरे कम होने लगे, क्योंकि उनकी उपज ही नहीं हो रही थी। उस पर तो कृषि पे तो कोई ध्यान ही नहीं दे रहा था, सब किस पे ध्यान दे रहे थे, उद्योगों पे ध्यान दे रहे थे। इससे ऐसे में खाद्यान्न संकट की आशंका अलग से सता रही थी, तो इसी कारण क्या खाद्यान्न का भी संकट हो गया, खाने पीने के जो सामान है उनका भी संकट हो गया। ये दालों की तस्वीर आपके सामने है। भारत के योजनाकारों को उद्योग और कृषि के बीच संतुलन साधने में भारी कठिनाई आई। ये सबसे बड़ा चैलेंज अगर उस समय भी आप माने तो है कि भारत के जो योजनाकार हैं उनको संतुलन बनाना था। संतुलन किस किस में बनाना था, उद्योग में और कृषि में, कि दोनों बराबर चलते रहे, दोनों बराबर, उद्योग पर भी पैसा खर्च हो, कृषि पे भी पैसा खर्च हो। अगर हम कृषि कृषि पे पैसा खर्च करते रहेंगे तो उद्योगों का विकास नहीं होगा, हम बड़े स्तर पर चीजों का उत्पादन नहीं कर पाएंगे और हम एक बेहतर अर्थव्यवस्था नहीं बन पाएंगे। और अगर हम सिर्फ और सिर्फ उद्योगों का विकास करते, कृषि का नहीं करते, तो खाद्यान्नों जैसी जो समस्या है वो हम समस्या हमें देखनी पड़ेगी। तीसरी पंचवर्षीय योजना दूसरी योजना से कुछ खास अलग नहीं थी, तो सेकंड वाली और थर्ड वाली दोनों में सिमिलरिटी है, काफी हद तक सिमिलरिटी, वही औद्योगिकरण सब कुछ वही है। आलोचकों ने ध्यान दिलाया है कि इस समय से योजना की रणनीतियों में सीधे सीधे शहरों की तरफदारी होती नजर आ रही है। देखो अब अगर अपने एक सीधा सा कॉन्सेप्ट माने, अगर मैं कहूं कि हमें संतुलन बनाना है किसमें, कृषि में और उद्योग में। अब मुझे एक बात बताइए, जनरली कृषि कहाँ होती है? कृषि आपने कभी शहरों में होता हो देखी? शहरों में तो लोगों ने मिट्टी नहीं छोड़ी साहब, ठीक है ना, तो खेतीबाड़ी तो बहुत दूर की बात है। तो कृषि कहाँ पर होती है? कृषि होती है ग्रामीण इलाकों में, ग्रामीण इलाकों में होती है कृषि। और उद्योग जो आपको देखने को मिलेंगे वो काफी बड़े जो अच्छे खासे शहर है वहां पे देखने को मिलेंगे। अब अगर मैं ये बात कहूं कि सरकार उद्योगों का विकास कर रही है, सरकार इंडस्ट्रीज का विकास कर रही है, तो मैं कह सकता हूं अप्रत्यक्ष रूप से, इनडायरेक्टली मैं ये चीज कह सकता हूं कि सरकार शहरों का विकास कर रही है, ठीक है, शहर को डेवलप कर रही है, जो शहर है, सिटियां हैं, अर्बन एरिया, उसको सरकार बेहतर बना रही है। और इसको बेहतर बनाने के चक्कर में इस कृषि जो है उद्योगों को आगे बढ़ाने के चक्कर में बलि किसकी चढ़ाई जा रही है? कृषि की चढ़ाई जा रही है, ग्रामीण क्षेत्र की बलि चढ़ाई जा रही है, ऐसा लोगों का उस समय के कुछ विद्वानों का मानना था। यह बात आपको क्लियर होनी चाहिए। तो यहां पर आलोचकों ने यही कहा है कि जो रणनीति सरकार बना रही है उसमें शहरों की तरफदारी साफ साफ दिख रही है कि सरकार शहरों की तरफ सरकार का झुकाव है। कुछ अन्य लोगों का मानना था कि कृषि की जगह उद्योग को प्राथमिकता देकर गलती की गई। देखिए अब सबके अपने अपने व्यूज हैं, सब अपनी जगह सही है, गलत कोई नहीं है, ठीक है ना। अब कुछ लोगों का यह मानना था कि उद्योग को प्राथमिकता देकर गलती करी गई, कि उद्योगों को प्राथमिकता नहीं देनी चाहिए थी, प्राथमिकता किसको देनी चाहिए थी? कृषि को देनी चाहिए थी, क्योंकि नो फार्मर्स नो फूड, अगर खाने को नहीं मिलेगा तो उद्योग क्या चलेंगे फिर। तो इसलिए कृषि को ज्यादा प्राथमिकता देनी चाहिए थी, कृषि को ज्यादा महत्व देना चाहिए था सरकार को, उद्योगों को नहीं। कुछ ऐसे भी लोग थे जो चाहते थे कि भारी उद्योगों की जगह कृषि आधारित उद्योगों पर जोर दिया जाए। अब कुछ लोगों का कहा, कहना था कि साहब आप जो भारी उद्योग लगा रहे हो, आप ये जो मशीनों के इनके उद्योग लगा रहे हो, ये मत लगाओ, आप कृषि आधारित उद्योग लगाओ। कृषि आधारित उद्योगों का अर्थ क्या है ये समझिए, और कहीं ना कहीं हम इसको एक सॉल्यूशन के रूप में भी देखते हैं। जब हम ये चर्चा करते हैं कि हमें उद्योगों को ज्यादा लगाना चाहिए या कृषि को ज्यादा लगाना चाहिए, तो उसमें एक सॉल्यूशन है कृषि आधारित उद्योग। कृषि आधारित उद्योग का अर्थ हो गया कि उद्योग में जो वस्तु बनेगी, ठीक है ना, उसके लिए जो कच्चा माल जाएगा वो कहां से जाएगा? कृषि से जाएगा। अब आप बोलोगे, बोले सर उदाहरण दीजिए, बिल्कुल दे देते हैं। जैसे मान लीजिए आप कॉटन की शर्ट पहनते हैं, अब कॉटन जो रुई है उसका उत्पादन तो खेतीबाड़ी में ही होगा, किसान ही करेगा। तो साहब क्या करो, आप ऐसी इंडस्ट्री लगाओ जिसमें कॉटन की शर्ट्स बनती हो। आप टोमेटो सॉस की बात करते हो तो टोमेटो में जो टमाटर है, सॉस में टमाटर है, वो कहां से जाएगा? कृषि से जाएगा। तो अब इससे क्या होगा कि कच्चे माल के लिए पूर्ण रूप से उद्योग किस पर निर्भर हो जाएंगे? कृषि पर निर्भर हो जाएंगे, किसानों पर निर्भर हो जाएंगे। तो इससे क्या होगा, किसानों का भी विकास होगा और उद्योगों का भी विकास होगा। मतलब हम कह सकते हैं कि जो दोनों पटरी है वो एक साथ चलती जाएगी, दोनों में कहीं पे भी तालमेल बिगड़ा एक्सीडेंट होना तय है। अगर किसानों का उत्पादन बिगड़ा तो उद्योग का भी गिरना तय है, अगर उद्योगों ने बढ़त हासिल करी है तो किसानों को भी बढ़त हासिल होना सीधी सी बात है, सीधा सा कॉन्सेप्ट है। तो ये एक अच्छा कॉन्सेप्ट दिया गया है कि कृषि आधारित उद्योग होना चाहिए, एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज है वो होनी चाहिए। और ज्यादा अगर आपको इसके बारे में जानना हो तो आप क्लास टेंथ की ज्योग्राफी में आप लोगों ने इसमें पढ़ा होगा बच्चे।
और मैं जब भी ये कहता हूँ आपने टेंथ में पढ़ा होगा, नाइन्थ में पढ़ा होगा, इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ा होगा, यहाँ पर मुझे मेरा उद्देश्य ये नहीं होता कि आपको ऐसा महसूस कराऊं कि देखो देखो आपने कुछ ही नहीं पढ़ा, कभी भी नहीं। मेरा उद्देश्य एक तो ये रहता है कि अगर आपने पढ़ा है तो आप उन चीज़ों को कितना रिमाइंड कर पा रहे हैं कितना नहीं, पहली बात ये। दूसरी बात मेरा ये रहता है कि हम कितने बेवकूफ़ी में जी रहे हैं, ठीक है ना। हम जो चीज़ें बेसिक से पढ़ते हुए आ रहे हैं ना, हम उन्हीं को छोड़ करके आ गए और हम इलेवन ट्वेल्थ में हाँ हाँ सब आज इलेवन ट्वेल्थ में हम आर्ट्स लेकर के बैठे हैं, पर हमें जो बेसिक बात है ना वो नहीं पता, जो हमने छोटी क्लासों में पढ़ ली, काफ़ी पहले ही पढ़ ली, ठीक है ना। और एक आपको मैं सोर्स इसलिए भी बताता हूँ कि इन केस कभी आप किसी को दूसरे को एक्सप्लेन कर रहे हो, आप अगर किसी को दूसरे को टॉपिक समझा रहे हो ना, तो आप उसको कह सको देख ये यहाँ पर है, ये यहाँ पर है। और जब हम कोई भी टीचर हो या कोई भी एक्सप्लेनर हो जो एक्सप्लेन करता है, वो ज़्यादा बुक्स के रेफरेंसेस देता है, ज़्यादा बताता है, तो सामने वाले को एक विश्वास पैदा होता है कि यार देखो इसको इतना बुक्स का पता है तो सही कह रहा होगा। तो जब आप भी कहीं किसी को कोई चीज़ एक्सप्लेन करते हो तो आप कह सको कि यार क्लास टेंथ की ज्योग्राफी में जो चैप्टर सिक्स है ना, विनिर्माण उद्योग, उसमें कृषि आधारित उद्योगों की बात करी गई है, बॉक्स में लिखा हुआ है तो ध्यान से देखना, एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज बात करी गई है। तो कहीं ना कहीं जो आज हम लोग पढ़ रहे हैं उनका जो बेस है ना वो कृषि आधारित उद्योग रहे हैं, मतलब सॉरी क्लास टेंथ या नाइन्थ की जो सिलेबस है वो रहे हैं। और मैं कहता भी हूँ कि नाइन्थ की किताबें बहुत बेहतर रही, टेंथ की बहुत बेहतर रही, अब आपने नहीं पढ़ी उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और अपन तो वैसे भी बिल्कुल जीरो से चल रहे हैं, नहीं तो आज मुझे ये चीज़ें नहीं समझानी चाहिए कृषि आधारित उद्योग पर, फिर भी मैं इसलिए समझाता हूँ कि अगर जिन्होंने नहीं भी पढ़ा हो तो वो भी क्या है कदम से कदम मिला करके चलता जाए। मैं भी एक्चुअल में ऐसा चाहता हूँ कि जैसे रेल की दो पटरी होती है ना, वैसे हम बराबर में चले, जो बच्चा एवरेज है वो भी साथ में रहे और जो बच्चा बहुत ही क्रीमी लेवल का है, मतलब बहुत ही टैलेंटेड है, जिसको मेरी आवश्यकता ही नहीं है, वो फिर भी वीडियोस देख रहे हैं, तो वो भी साथ चले, ठीक है ना। और दोनों को साथ लेकर के चलना जरूरी है। मैंने आपको पहले भी एक ही बात कही थी बच्चों, और वापस एक ही बात कहता हूँ, सोशल साइंस का, ह्यूमैनिटीज़ का एक स्टूडेंट होने के नाते आप लोगों पर यह जिम्मेदारी है, और मेरा एक टीचर होने के नाते पर मेरी ये जिम्मेदारी है कि हम सामाजिक विज्ञान जब हम पढ़ते हैं, हम आर्ट्स जब पढ़ते हैं, तो सामाजिक विज्ञान समाज का विषय है, और हमेशा हमारा फर्ज, हमारा कर्तव्य ये कहता है कि हमें जोड़ने का काम करना है, तोड़ने का नहीं। तो कहीं पर भी हम कोशिश करेंगे, हम जोड़ने की कोशिश करेंगे, हम तोड़ने की नहीं। हम टॉपिक्स को जोड़ने की कोशिश करेंगे, हम समाज को जोड़ने की कोशिश करेंगे, हम किसी मुद्दे हैं, लिंक हैं, उनको जोड़ने की कोशिश करेंगे। तोड़ना हमारा मुद्दा नहीं होना चाहिए। अगर तोड़ना हमारा मुद्दा होता तो फिर हमारा ह्यूमैनिटीज पढ़ना ही बेकार है। ह्यूमैनिटीज, इसलिए ह्यूमैनिटीज का तो क्या है कि मानवीयता वाले जो सब्जेक्ट्स हैं वो हम लोग पढ़ रहे हैं। हम फिलोसफी पढ़ते हैं, हम सोशोलॉजी पढ़ते हैं, हम हिस्ट्री पढ़ते हैं, हम ज्योग्राफी पढ़ते हैं, हम पॉलिटी पढ़ते हैं, हम इको पढ़ते हैं। क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि हम सोसाइटी को कनेक्ट कर सके, हम एक दूसरे के साथ जुड़ सके, हम कड़ी से कड़ी है वो जोड़ सके। यहाँ पर भी मैं भी यही काम कर रहा हूँ कि आपको जोड़ने का काम कर रहा हूँ कि देखो ये बात टेंथ की ट्वेल्थ में आज काम आ रही है। हम पॉलिटी में इको का पढ़ रहे हैं, कितनी कनेक्टिविटी है, कितना जुड़ाव है, कितना एक साथ इन सब्जेक्ट्स का है, इन चीज़ों को समझिएगा। बाकी कभी ऐसा दिल पे मत ले लीजिएगा कि नहीं नहीं सर तो टेंथ का बोल रहे हैं, हमने नहीं पढ़ा तो मैं तो ट्वेल्थ में कुछ नहीं कर सकता, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है ना। और कहा गया है कि जब जागो तभी सवेरा, अगर आप अभी भी जाग करके अभी भी आप खूब मेहनत कर रहे हैं तो भी देरी नहीं हुई है, बहुत मेहनत करिए और मनोकामना है ईश्वर से कि आप जल्दी ही कभी कलेक्टर बने। चलिए अब बात करते हैं मुख्य विवाद की। तो औद्योगिकरण की तेज रफ्तार खत्म हो गई, ठीक है, रफ्तार पे अब ब्रेक लगा दिया अपन ने। <laughs> चलिए अब मुख्य विवाद, अब बात आती है कि सर विवाद किस बात का, विवाद क्यों? विवाद यहाँ पर कोई किसी ऐसे लड़ाई झगड़े वाली बात नहीं, बात यहाँ पर यह थी कि हम किस दिशा में जाए, किस तरफ हम लोग जाए। दो बातों को लेकर के विवाद उठा। जैसा एक बात तो अब भी आपको लास्ट स्लाइड में समझ में आ गई होगी कि हमें एग्रीकल्चरल, एग्रीकल्चर वर्सेस इंडस्ट्री किस पे ज्यादा खर्चा करना चाहिए, मतलब मैं कहूं कृषि बनाम उद्योग, किस पे खर्चा करें, एग्रीकल्चर पे ज्यादा खर्चा करना चाहिए या इंडस्ट्री पे ज्यादा खर्चा करना चाहिए? सरकार का ज्यादा फोकस किस पे होना चाहिए, एग्रीकल्चर पे होना चाहिए, इंडस्ट्री पे होना चाहिए। तो पहला मुद्दा या पहला विवाद तो हमारा ये था। दूसरा विवाद जो बोला गया वो ये बोला गया कि public sector versus private sector, मतलब हम कहें सार्वजनिक क्षेत्र बनाम निजी क्षेत्र। अब ये दो है ना, ये दो विवाद है उस समय के कि सरकार एग्रीकल्चर की तरफ जाए या इंडस्ट्री की तरफ जाए, सरकार खुद के पास ज्यादा कंट्रोल रखे या प्राइवेट के पास ज्यादा कंट्रोल छोड़े, ठीक है ना। दोनों को अभी हम विस्तार से पढ़ेंगे, पर एक छोटा सा ओवरव्यू मैं आपको दे देता हूं। अगर जब हम यहाँ विविधा विवाद में फंसे हैं, यहाँ हमारे सामने समस्या आई, तो इसका जो हम सॉल्यूशन मानते हैं वो हमने क्या माना, कृषि आधारित उद्योग। सरकार ऐसे उद्योग लगाए जहां पर कच्चा माल कहां से जाए, कृषि से जाए, जिससे किसान को भी फायदा हो और उद्योग वालों को भी फायदा हो। और जब हम बात इसकी करते हैं कि सार्वजनिक क्षेत्र बनाम निजी क्षेत्र, तो इसका सार्वजनिक क्षेत्र के हाथ में होने का मतलब है समाजवाद और निजी क्षेत्र के हाथ में होने का मतलब है पूंजीवाद। तो हमने दोनों को ही नहीं अपना करके हमने मिश्रित अर्थव्यवस्था को अपनाया। तो इस विवाद का जो सॉल्यूशन था वो क्या थी, मिश्रित अर्थव्यवस्था। मिश्रित अर्थव्यवस्था। तो इन दोनों विवादों का लगभग लगभग जो ओवरव्यू, जो सॉल्यूशन है, जो हमें मैंने शॉर्ट में आपको बताया है वो ये है। अब इनको डिटेल में आइए हम जानते हैं कि डिटेल में इनकी क्या कहानी। पहले कृषि बनाम उद्योग की बात कर लेते हैं।
सवाल, भारत जैसी पिछड़ी अर्थव्यवस्था में कृषि और उद्योग के बीच किसमें ज्यादा संसाधन लगाए जाने चाहिए? तो बड़ा सवाल है कि भाई भारत को बिल्कुल पीछे कर करके चले गए हैं ब्रिटिशर्स, खूब नुकसान करा आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से, राजनीतिक रूप से, बहुत हमें पीछे खींच करके लेकर के आ गए हैं ब्रिटिशर्स। तो अब एक ऐसी पिछड़ी अर्थव्यवस्था में हमें ज़्यादा खर्चा किस पे करना चाहिए? हमें कृषि पे करना चाहिए, उस कृषि पे खर्चा करना चाहिए जिसमें 75% से ज़्यादा की आबादी आज काम कर रही है, उस कृषि पे खर्चा करना चाहिए जो पूरे भारत का पेट भरती है, या उन उद्योगों पर खर्चा करना चाहिए जो देश को विकसित बनाएंगे? क्या उन उद्योगों पर खर्चा करना चाहिए जो लाखों लोगों को एक साथ रोजगार दे सकते हैं? यहाँ बड़ा सवाल है कि कृषि या उद्योग कौन सा हमारे लिए बेहतर है। तो ये एक सवाल है, इस सवाल का जवाब अब हम यहाँ पर देखेंगे। कईयों का मानना था कि दूसरी पंचवर्षीय योजना में कृषि के विकास की रणनीति का अभाव था और इस योजना के दौरान उद्योगों पर जोर देने के कारण खेती और ग्रामीण इलाकों को चोट पहुंची। देखो, अब मैंने बोला ना विचार है, विचार सबके अलग-अलग हो सकते हैं, कोई उद्योगों पर फोकस करने के लिए कह रहा है, कोई कृषि पर फोकस करने के लिए कह रहा है। अब कुछ लोगों का मानना था कि कृषि के विकास की रणनीति का अभाव है, मतलब कमी है, कृषि के विकास की रणनीति है ही नहीं सरकार के पास। द्वितीय पंचवर्षीय योजना में सरकार के पास कृषि को विकास करने के लिए कोई रणनीति, कोई स्ट्रेटेजी सरकार के पास नहीं है। और ये जो उद्योगों पर जोर दे रही है सरकार, बार बार में कह रही है उद्योगों का विकास करेंगे, उद्योगों का विकास करेंगे द्वितीय पंचवर्षीय योजना में, इसमें खेती और ग्रामीण इलाकों को चोट पहुंचती है। तो मतलब खेती और ग्रामीण इलाकों को बलि चढ़ा कर करके क्या करा जा रहा है, उद्योगों का विकास करा जा रहा है, शहरों का विकास करा जा रहा है। अब यहाँ पे खेतों को ग्रामीण इलाकों से क्यों जोड़ा जोड़ा और उद्योगों को शहरी इलाकों से क्यों जोड़ा, वो मैं पहले आपको एक्सप्लेन कर चुका हूं। जैसे कुमारप्पा जैसे गांधीवादी अर्थशास्त्रियों ने एक वैकल्पिक योजना का खाका प्रस्तुत किया था जिसमें ग्रामीण औद्योगिकरण पर ज्यादा जोर था। ये जैसी कुमारप्पा जी हैं, ये कौन थे? गांधीवादी थे, मतलब जो गांधी जी की विचारधारा को अपनाते थे। गांधी जी की विचारधारा में सबसे जो मेन पॉइंट रहा वो रहा ग्रामीण क्षेत्र, कि भारत की आत्मा गांव में बसती है, ठीक है, मतलब गांव का विकास होगा तो ही भारत का विकास होगा। तो जैसे कुमारप्पा जी गांधीवादी थे, गांधी जी के विचारों को अपनाने वाले थे, तो इन्होंने एक ऐसा खाका है, हम कह सकते हैं एक ऐसा ड्राफ्ट तैयार करा जिसमें इन्होंने क्या बोला कि औद्योगिकरण होना चाहिए, नो डाउट, बिल्कुल गलत बात नहीं है, काफी लाखों लोगों को रोजगार मिलता है, काफी विकास होगा, बिल्कुल सही बात है, उद्योग लगने चाहिए, नो डाउट, परंतु ये उद्योग हम शहरों में ना लगा करके गांवों में लगा दे तो, अगर हम ये उद्योग शहरों में ना लगा करके गांव में लगा दे तो, तो बात तो सही है। इससे क्या होगा, ग्रामीण इलाकों का भी विकास हो जाएगा। इसके साथ क्या होगा, अगर कोई वहां पर उद्योग ऐसा लगा है जो कि कृषि का कच्चा माल चाहिए तो खेतीबाड़ी गांव में होती है, वहां से अच्छे से आसानी से सामान भी मिल जाएगा। काफी जो गांव में लोग हैं बेरोजगार हैं, उनको उद्योगों में काम मिल जाएगा। तो ग्रामीण अर्थव्यवस्था है जो है उसका भी विकास होगा। तो इन्होंने कहा कि ग्रामीण औद्योगिकरण पर जोर दिया जाए, उद्योग कहां पे लगाया जाए, गांव में लगा दिया जाए, वो ज्यादा बेहतर होगा। किसके विचार है? जैसी कुमारप्पा जी के विचार है। कभी कभार थोड़ा बहुत अगर बोर्ड चाहे ना तो थोड़ा सा डीप में जा सकता है, थोड़ा सा गहराई में जाता है, और गहराई में जाकर करके वो ये सब सीधा भी पूछ सकता है कि ग्रामीण औद्योगिकरण पर जोर देने के लिए कौन से व्यक्ति ने कहा है, तो जैसे कुमारप्पा जैसे लोगों का नाम उसमें लिया जाएगा। तो आप थोड़ा सा काफी आ, मतलब ध्यान से इन चीजों को पढ़िएगा।
चौधरी चरण सिंह ने भारतीय अर्थव्यवस्था के नियोजन में कृषि को केंद्र में रखने के बाद बड़े सुविचारित और दमदार ढंग से उठाई थी। ये चौधरी चरण सिंह जी हैं। इन्होंने भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि को केंद्र में रखने में, केंद्र में रखने का मतलब जो मेन फोकस पॉइंट होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, कृषि होना चाहिए। सरकार को उद्योग उद्योगों पर ज्यादा पैसा खर्च नहीं करना चाहिए, पैसा खर्च करे कृषि पे करे, और कृषि पे किस प्रकार से करे, कैसा करना चाहिए, उसका बिल्कुल सुविचारित मतलब बहुत अच्छा विचार और दमदार ढंग से सरकार को पूरी योजना बताई है। चौधरी चरण सिंह कांग्रेस पार्टी में थे और बाद में उससे अलग होकर इन्होंने भारतीय लोकदल नामक पार्टी बनाई, ठीक है। तो अब चौधरी चरण सिंह पहले कांग्रेस पार्टी में थे। अब सवाल यहाँ पर है, आप चैप्टर टू में ढूंढते रह जाओगे कि भारतीय लोकदल पार्टी, भारतीय लोकदल पार्टी किसकी थी, किसकी थी। तो अभी आपको चैप्टर थ्री में मिल रहा है भारतीय लोकदल पार्टी किसकी है, चौधरी चरण सिंह जी की। किसकी है, चौधरी चरण सिंह जी की है। किसने बनाई, चौधरी चरण सिंह जी ने भारतीय लोकदल पार्टी बनाई। उन्होंने कहा कि नियोजन से शहरी और औद्योगिक तबके समृद्ध हो रहे हैं और इसकी कीमत किसानों और ग्रामीण जनता को चुकानी पड़ रही है। तो इन्होंने कहा कि जो नियोजन, जो सरकार प्लानिंग कर रही है, उसे जो शहरी इलाका है वो समृद्ध हो रहा है, वो मजबूत बन रहा है, औद्योगिक जो तबके हैं वो मजबूत बन रहे हैं, और गरीब कौन हो रहा है, उसकी कीमत कौन चुका रहा है, किसान और ग्रामीण जो जनता है वो उसकी कीमत चुका रही है। कई अन्य लोगों का सोचना था कि औद्योगिक उत्पादन की वृद्धि दर को तेज किए बगैर गरीबी के मकड़जाल से छुटकारा नहीं मिल सकता। देखो अब यहां पर ये किस, किस चीज के सपोर्टर हैं, कृषि के सपोर्टर है। अब दूसरी तरफ अगर मैं कहूं औद्योगिकरण के सपोर्टर में क्या कह रहे हैं, उन्होंने कहा कि औद्योगिक उत्पादन किए बिना हम गरीबी के मकड़जाल से कभी बाहर ही नहीं आ सकते। बोले अगर इस गरीबी के मकड़जाल से बाहर निकलना है तो हमें क्या करना होगा, हमें खेतीबाड़ी पे कम फोकस करके उद्योगों पे ज्यादा फोकस करना होगा, क्योंकि उद्योगों में बहुत ज्यादा उत्पादन एक साथ हो सकता है, लाखों लोगों को रोजगार मिल सकता है, ठीक है, देश की अर्थव्यवस्था बेहतर हो सकती है। इसलिए उद्योग ही क्या कर सकते हैं, देश को और देश के लोगों को गरीबी से बाहर निकाल सकते हैं। इसलिए सरकार को उद्योगों पर ही ज्यादा फोकस करना चाहिए। इन लोगों का तर्क था कि भारतीय अर्थव्यवस्था के नियोजन में खाद्यान्न के उत्पादन को बढ़ाने की रणनीति अवश्य ही अपनाई गई थी, ठीक है। अब इन लोगों का यह मानना था कि भारतीय अर्थव्यवस्था का जो नियोजन है, जो प्लानिंग है, उसमें खाद्यान्न के उत्पादन को बढ़ाने के लिए रणनीति सरकार ने अपनाई है। राज्य ने भूमि सुधार और ग्रामीण निर्धनों के बीच संसाधन के बंटवारे के लिए कानून बनाए। अब भूमि सुधार के बारे में आप लोगों ने पढ़ा है, क्लास इलेवेंथ की पॉलिटी में बड़े अच्छे से पढ़ा है। तो भूमि सुधार, ठीक है, राज्य का मतलब सरकार की बात हो रही है। सरकार ने क्या करा, भूमि सुधार के लिए और ग्रामीण निर्धनों के बीच संसाधन के बंटवारे के लिए काफी योजनाएं बनाई कि भाई जो जमींदारों के पास भूमि है, जो अमीरों के पास भूमि है, वो किसको दे दी जाए, गरीबों को, किसानों को बांट दी जाए। जो संसाधन है वो अमीर गरीब में सही रूप से बांटे जाए। ये सारे काम क्या है, ये कृषि के विकास के लिए तो किए गए सरकार के द्वारा। मतलब मैं इतना सा कहना चाहता हूं कि सरकार ने दोनों पर एक साथ काम करने की कोशिश करी है, कृषि पर भी करी है और उद्योगों पर भी सरकार ने करी है। नियोजन में सामुदायिक विकास के कार्यक्रम तथा सिंचाई परियोजना पर बड़ी रकम खर्च करने की बात मानी गई थी। सामुदायिक विकास के कार्यक्रम, ठीक है, जो पूरा समुदाय है उसके विकास के कार्यक्रमों को लेकर के, और सिंचाई परियोजना, सिंचाई का मतलब इरिगेशन होता है, मतलब खेतों तक पानी पहुंचाने की जो व्यवस्था उसको सिंचाई या इरिगेशन कहते हैं। इस प्रकार के प्रोजेक्ट्स पर भी सरकार ने बड़ी रकम खर्च करी है। सिंचाई परियोजनाओं में क्या है भाई, कहीं आसपास में नदी है तो वहां बांध बनवा दिया जाए, ठीक है ना, बोरिंग से लोगों के लिए खुदवा दी जाए जिससे कि उन लोगों तक पानी पहुंचे, कैनाल बना दी जाए, ये सारे काम सरकार ने करे।
नियोजन की नीतियां असफल नहीं हुई। अब देखो सबसे इंपॉर्टेंट बात, जब सरकार ने इतना काम करा, ठीक है, सरकार राज्य में, राज्य ने भूमि सुधार कानून लागू करे हैं, संसाधन के बंटवारे को समान रूप से कर रही है, सिंचाई परियोजनाएं सरकार चला रही है, बांध सरकार बना रही है, सब कुछ कर रही है, तो ये जो नियोजन की जो नीतियां हैं, ये जो प्लानिंग करी गई है, क्या वो असफल हो गई क्या? तो असफल तो नहीं हुई। तो असफल नहीं हुई तो फिर कृषि का विकास क्यों नहीं हुआ? सफल हुई है मतलब कृषि का विकास होना चाहिए था, तो कहां कमी रह गई? कमी कहां रह जाती है आपको भी पता, कहां रहती है? लागू होने में। कानून आज भी बहुत से बनते हैं, पर एग्जैक्टली जो ग्राउंड रिपोर्ट है वो कानूनों से बहुत अलग है। कानून पेपर में रह जाता है, ग्राउंड पर लागू नहीं हो रहा है। तो बस दिक्कत यही थी, सरकार ने बहुत सी पॉलिसियां, बहुत सी नीतियां बनाई, परंतु वो ग्राउंड रिपोर्ट पर अगर हम आकर के देखते हैं, ग्राउंड लेवल पर हम आकर के देखते हैं, तो वो बिल्कुल नील बटे सन्नाटा हो रखी है, उसका लागू हुई नहीं वो। दरअसल इनका कार्यान्वयन ठीक नहीं हुआ क्योंकि भूमि संपन्न तबके के पास सामाजिक और राजनीतिक ताकत ज्यादा थी। अब इनका सही से कार्यान्वयन सही से वो लागू नहीं हुई क्योंकि जो भूमि संपन्न तबका था, जैसे जमींदार हो गए, उनका खूब भूमि थी, तो सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक रूप से बड़े ताकतवर थे। सामाजिक रूप से तो आप देख ही सकते हैं कि समाज में उनका एक बहुत बड़ा स्थान था, ठीक है ना, और आर्थिक रूप से वह इतनी जमीन है तो खूब पैसा ऐसा भी था, और फिर जिसका सामाजिक और आर्थिक स्तर बेहतर हो उसके राजनीति में ऑटोमेटिकली कॉन्टेक्ट हो ही जाते हैं। तो सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक रूप से वो ज्यादा ताकतवर थे। इसके अतिरिक्त ऐसे लोगों की एक दलील यह भी थी कि यदि सरकार कृषि पर ज्यादा धनराशि खर्च करती तब भी ग्रामीण गरीबी की विकराल समस्या का समाधान न कर पाती। तो जो उद्योगों के सपोर्ट में है वो कह रहे हैं कि सरकार ने ऐसी बात नहीं है कि खेतीबाड़ी पर खर्चा नहीं करा, खूब खर्चा करा है, और वो लागू इसलिए नहीं हो पाया क्योंकि कार्यान्वयन ठीक से नहीं हुआ। और अगर सरकार कृषि पर और भी ज्यादा खर्च कर देना, बहुत खर्चा कर दे सरकार, अभी भी सरकार अगर खर्चा करती जाए, करती जाए, करती जाए, खूब धनराशि खर्च कर देना, तो भी ये जो ग्रामीण अर्थव्यवस्था में जो गरीबी है, ये जो गरीबी का मकर जाल है, इससे कभी बाहर नहीं निकल सकते, इसका कभी हमें समाधान नहीं मिल सकता, कभी हमें इसका सॉल्यूशन नहीं मिल सकता। और सॉल्यूशन क्या है? उद्योगों पर खर्चा करा जाए, ज्यादा से ज्यादा उद्योग लगाए जाए। अब फिर दूसरा जो हमारा टॉपिक है वो है निजी क्षेत्र बनाम सार्वजनिक क्षेत्र, private sector versus public sector, ठीक है। अब इसका अगर हम सॉल्यूशन में देखें तो हम ये मानते हैं कृषि आधारित उद्योग सरकार को लगाने चाहिए। विकास के जो दो जाने माने मॉडल थे, भारत ने उनमें से किसी को नहीं अपनाया। दो जाने माने मॉडल कौन से थे? एक पूंजीवादी मॉडल था जिसमें निजी क्षेत्र के भरोसे सब कुछ होता था, तो भारत ने यह रास्ता भी नहीं अपनाया। देखो अब ये मुझे समझाने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है, मैं बहुत बार रिपीट कर चुका हूं ये चीजें। भारत ने विकास का समाजवादी मॉडल भी नहीं अपनाया जिसमें निजी संपत्ति को खत्म कर दिया जाए और हर तरह के उत्पादन पर राज्य का नियंत्रण, मतलब सरकार का कंट्रोल हो। तो सरकार ने ना पूंजीवादी अपनाया जहां पर सब कुछ प्राइवेट के हाथ में हो, और ना समाजवादी अपनाया जहां पर सब कुछ सरकार के हाथ में हो। क्यों नहीं अपनाया वो पहले भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। इन दोनों ही मॉडल की कुछ एक बातों को ले लिया गया और अपने देश में इन्हीं मिले जुले रूपों में लागू किया गया। तो दोनों ही मॉडल से जो विशेषताएं थी, जो अच्छाइयां थी, वो क्या करा सरकार ने ले ली और एक मिला जुला एक नया मॉडल सरकार ने तैयार करा। इसी कारण भारतीय अर्थव्यवस्था को मिश्रित अर्थव्यवस्था या मिक्स्ड इकोनॉमी कहा जाता है। और यही कारण है कि भारतीय अर्थव्यवस्था को कैसी अर्थव्यवस्था कहा जाता है, मिक्स्ड इकोनॉमी या मिश्रित अर्थव्यवस्था कहा जाता है।
खेती, किसानी, व्यापार और उद्योगों का एक बड़ा भाग निजी क्षेत्र के हाथों में रहा। तो बोले खेती, किसानी, व्यापार करना, उद्योग करना, ये सब निजी क्षेत्र के हाथ में है, इसमें सरकार दखलंदाजी नहीं देगी। राज्य ने अपने हाथ में भारी उद्योगों का रखा और उसने आधारभूत ढांचा प्रदान किया, तो जो भी भारी उद्योग है उनको सरकार ने रखा। इसके अलावा जो अलग जो बड़े डिपार्टमेंट्स हैं, जैसे रेलवे हो गया, बिजली हो गया, संचार हो गया, उनको सरकार ने खुद के कंट्रोल में रखा है। राज्य ने व्यापार का नियमन किया और कृषि के क्षेत्र में कुछ बड़े हस्तक्षेप किए। तो राज्य मतलब सरकार ने व्यापार का नियमन करा है। तो व्यापार को कंट्रोल करने के लिए सरकार ने क्या करा, कुछ रूल्स बना दिए, ठीक है, कि भाई हम इस प्रकार से नियमित करेंगे और कृषि के क्षेत्र में कुछ हस्तक्षेप करें, जैसे कि भूमि सुधार कानून आप मान सकते हैं। इस तरह के मिले जुले मॉडल की आलोचना दक्षिणपंथी वामपंथी दोनों खेमों से हुई और ये जो मिला जुला मॉडल है उसकी जो आलोचना है वो दोनों ने ही करी, ठीक है ना। दक्षिणपंथी इसलिए कर रहे हैं कि सरकार का बोला नहीं नहीं सरकार काफी हस्तक्षेप कर रही है, समाजवादी मॉडल है ये तो नाम का मिश्रित है, और वामपंथी इसलिए कर रहे हैं बोला नहीं नहीं ये तो सरकार प्राइवेट को ज्यादा छूट दे रही है, तो ये तो नाम का मिश्रित है, बाकी तो पूंजीवादी है, दोनों ने ही बुराई कर दी। आलोचकों का कहना था कि योजनाकारों ने निजी क्षेत्र को पर्याप्त जगह नहीं दी और न ही निजी क्षेत्र के बढ़वार के लिए कोई उपाय किया है। तो आलोचकों ने कहा कि सरकार ने प्राइवेट सेक्टर के लिए कोई बड़ा काम नहीं करा है, उनको ज्यादा जगह नहीं दी है और ना उनको बढ़ाने के लिए सरकार कोई काम कर रही है, ना कोई उपाय सरकार अपना रही है। विशाल सार्वजनिक क्षेत्र ने ताकतवर निहित स्वार्थों को खड़ा किया है और न्यस्त हितों ने निवेश के लिए लाइसेंस तथा परमिट की प्रणाली खड़ी करके निजी पूंजी की राह में रोड़े अटकाए। अब देखिए एक चीज को आप समझिएगा कि उन्नीस सौ सैंतालीस से इक्यानवे के दौर तक अगर आपको कोई उद्योग खोलना है तो सरकार से आपको लाइसेंस लेना है, आपको परमिशन लेनी होगी, जो परमिट है आपको क्या उत्पादन करना है, क्या नहीं करना, कितना करना है, कितना नहीं करना, ये सब कुछ सरकार तय कर रही थी। और उस समय एक उद्योग खोलना मतलब बड़ा डिफिकल्ट काम था, सच में बड़ा डिफिकल्ट काम माना गया, जैसा मैंने किताबों में पढ़ा है और अनुभव किया है, <laughs> ठीक है ना, बड़ा ही डिफिकल्ट काम था, बहुत डिफिकल्ट टास्क था। तो ऐसे में ऐसा लगता था कि सरकार कहीं ना कहीं सच में पूंजीवाद के लिए एक रोड़ा बनकर के खड़ी है, सरकार एक प्राइवेट सेक्टर के लिए एक समस्या बनकर के सरकार खड़ी है कि नहीं नहीं हम आपको इंडस्ट्री नहीं खोलने देंगे, हम आपको फैक्ट्री नहीं खोलने देंगे। वही बात यहाँ पर बोली गई कि ताकतवर निहित स्वार्थों को खड़ा किया, खुद के जो स्वार्थ है ना उनको वो सरकार ने खड़ा करा है और उसके चक्कर में सरकार ने लाइसेंस की व्यवस्था, परमिट की प्रणाली, ये सब चलाई जो कि पूंजी के लिए रोड़े अटकाए हुए खड़ी है। इसके अतिरिक्त सरकार ने ऐसी चीजों के आयात पर बाधा आयात की जिन्हें घरेलू बाजार में बनाया जा सकता है। तो सर, दूसरा कहा कि सरकार ने उन चीजों के आयात पर बाधा लगाई है जो यहाँ पे देश में बन सकती है, ठीक है ना, जो देश में बन सकती है उन्हीं चीजों को सरकार बना रही है और बाहर से आने पर रोक रही है। इससे क्या होगा कि जो यहाँ के लोग हैं उनमें कॉम्पिटिशन नहीं होगा और वो बेहतर चीज बनाने की कोशिश नहीं करेंगे। ऐसी चीजों के उत्पादन का बाजार एक तरह से प्रतिस्पर्धा विहीन है, तो यहाँ पर कोई कॉम्पिटिटिव लेस है, मतलब कॉम्पिटिशन है ही नहीं, क्योंकि भाई आज हमारे देश में जो सामान बना रहे हैं वो ही बाहर से आता तो हमारा कंपटीशन होता। 1991 में जब सरकार एलपीजी लेकर के आती है, मनमोहन सिंह जी, माननीय मनमोहन सिंह जी जब उस समय वित्त मंत्री होते हैं, वो लेकर के आते हैं तो वो यही कहते हैं, कारण एक ये भी देते हैं कि अब समय आ चुका है कि भारत के उद्योगपति और विदेशों के उद्योगपतियों के बीच में कॉम्पिटिशन, और कॉम्पिटिशन का जो सबसे बेहतर फायदा मिलेगा वो उपभोक्ताओं को, कंज्यूमरों को तो मिलेगा ही मिलेगा, पर उसके साथ साथ उत्पादकों को भी मिलेगा, वो अपनी टेक्नोलॉजी में सुधार करेंगे, वो अपने काम में सुधार करेंगे।
इसकी वजह से निजी क्षेत्र के पास अपने उत्पादों की गुणवत्ता सुधारने अथवा उन्हें सस्ता करने की कोई हड़बड़ी नहीं रही। तो ना तो वो अपनी क्वालिटी सुधारने पे फोकस कर रहे थे, ये बात अभी मैंने आपको कही, और ना ही सस्ता करने की कोई हड़बड़ी नहीं रही कि भाई हम सस्ता कर दें और कुछ कर दें, वो जिस पे बेच रहे हैं वो उतने पे ही बेचते रहेंगे। सरकार ने अपने नियंत्रण में जरूरत से ज्यादा चीजें रखी है, इससे भ्रष्टाचार और अकुशलता बढ़ती है। तो सरकार ने अपने नियंत्रण में जरूरत से ज्यादा चीजें रखी है और आप सरकार के कंट्रोल में मतलब भ्रष्टाचार बढ़ेगा और अकुशलता बढ़ेगी, एक्सपर्टनेस नहीं रहेगी, टैलेंटेड जो व्यक्ति लोग हैं, जो टैलेंट है वो लोगों का दब जाएगा, वो सरकार के अनुसार काम करते रहेंगे। यहाँ पर भ्रष्टाचार के लिए एक थोड़ा सा आपको दिखाया गया। कुछ ऐसे आलोचक भी थे जो सोचते थे कि सरकार को जितना करना चाहिए था उतना उसने नहीं करा, ठीक है। अब ये क्या है, ये किसकी तरफ है, ये समाजवाद की तरफ है। अभी तक के जो आपने पॉइंट पढ़े वो किसकी तरफ थे, पूंजीवाद की तरफ थे। तो अब यहाँ पे कुछ लोग कह रहे हैं कि सरकार को जितना करना चाहिए था उतना नहीं करा, सरकार तो सब कुछ प्राइवेट को थमा के तो बैठी है, अब करना क्या है, सरकार खुद क्या करेगी। इन आलोचकों ने ध्यान दिलाया कि जनता की शिक्षा अथवा चिकित्सा के मद में सरकार ने कुछ खास धनराशि खर्च नहीं करी। तो इन्होंने कहा कि सरकार ने जनता की शिक्षा के लिए, उनके स्वास्थ्य के लिए, इनके लिए तो सरकार ने खर्चा करा ही नहीं, सब कुछ प्राइवेट को सौंप करके बैठी है। सरकार ने केवल उन्हीं क्षेत्रों में हस्तक्षेप किया है जहां निजी क्षेत्र जाने के लिए तैयार नहीं था। तो इन्होंने कहा सरकार सिर्फ और सिर्फ वहीं पैसा खर्च कर रही है जहां पे प्राइवेट जाने को तैयार नहीं थे, बाकी सरकार ने सब कुछ क्या कर दिया, प्राइवेट को सौंप दिया। मतलब ये देखिए कि बेचारे सरकार क्या है, बिल्कुल बीच में फंस चुकी है। उनके दक्षिणपंथी वाले भी बुराई कर रहे हैं और वामपंथी बुराई कर रहे हैं, उनके समाजवाद के मॉडल को अपनाने वाले बुराई कर रहे हैं और पूंजीवाद के मॉडल को भी अपनाने वाले बुराई कर रहे हैं। देखिए बच्चों, मैं एक सीख, एक सबक आपको यहाँ से देता हूँ। आज तक भारत में जितनी भी सरकारें बनी सभी ने अच्छा काम करा है, और कोई भी सरकार जब रही, हर चीज परिस्थितियों की बात होती है बेटा, कंडीशंस होती है, चाहे वो कोई व्यक्ति हो, आज मैं हूं, आज मैं कोई काम करता हूं, जरूरी नहीं है जो काम मैंने करा वो मेरा गलत है, हो सकता है मेरी परिस्थितियां कुछ ऐसी रही हो, और हो सकता है जरूरी नहीं जो काम मैं हर काम करूँ वो सही है, और हो सकता है वो मेरी कुछ परिस्थितियां रही हो कि वो काम मुझे करना पड़ रहा। तो हमें बिना परिस्थितियों को, बिना कंडीशंस को जाने कभी भी किसी सरकार पे, किसी व्यक्ति पे हमें आरोप नहीं लगाने चाहिए। सरकारों ने समय समय में बहुत प्रयास करे। आज 2023 के भारत में और 1950 के भारत में बड़ा अंतर है बेटा, बहुत कुछ हम लोगों में बदलाव आया। चाहे सामाजिक बदलाव आप देख लीजिए, आप आर्थिक बदलाव देख लीजिए, आप राजनीतिक रूप से बदलाव देख लीजिए, हर चीज में काफी कुछ बदलाव आया है। 1950 की व्यवस्थाएं आज से ज्यादा दयनीय थी, बहुत बुरी स्थिति में थे हम लोग, कुछ समझ में नहीं आ रहा था क्या करना है क्या नहीं करना। उस समय डोर सरकारों ने संभाली, उस समय बिल्कुल दृढ़ता के साथ, संकल्प के साथ लोकतंत्र को बनाए रखा है। वो सबसे हम कह सकते हैं हमारा सबसे कमजोर समय था उस समय, मतलब जब हम भाई भाई साथ रहते थे उनका बंटवारा हो चुका था, हमारी संपदा, हमारी सब कुछ बट चुका था, हमें हमारे देश के लिए बेहतर संविधान तैयार करना था, हमें लोकतंत्र को बनाए रखना था। वो बहुत बहुत डिफिकल्ट टाइम था हमारे लिए, और उस डिफिकल्ट टाइम में हमारे नेताओं ने लोकतंत्र को बनाए रखा।
ये सबसे बड़ी उपलब्धि थी। ये बहुत नहीं तो आपने पढ़ा है ना, काफी देशों ने उस स्थिति में नहीं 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 लोकतंत्र के मतभेद पैदा कर देगा, लड़ाइयाँ करा देगा, पर हमारे वालों ने नहीं, हमारे वालों ने डिफिकल्ट रास्ता चुना है। तो किसी भी सरकार की किसी की हमें आलोचना ऐसा नहीं करनी चाहिए। सबने अपने स्तर पे काम करा है, चाहे वो सरकारें कांग्रेस की रही हो, बीजेपी की रही हो, किसी गठबंधन की रही हो, किसी तीसरी चौथी पार्टी की रही हो, सबने काम करा है। मैं हमेशा सिर्फ इतना कहता हूं कि हम जितने सवाल सरकार से करते हैं बिल्कुल करने चाहिए, मैं मना नहीं कर रहा हूं कि आप मत करिए, करिए, क्योंकि लोकतंत्र में आपका जागरूक रहना, आपका एक्टिव रहना बड़ा आवश्यक है। परंतु जितने सवाल आप सरकार से कर रहे हैं, कुछ सवाल हमें खुद से भी करने चाहिए कि हमने क्या बदलाव लाने के लिए काम करा, हमने ऐसा क्या करा जिससे कि मेरा देश बेहतर हो सके और अच्छा बन सके। हम तो इतना भी नहीं कर सकते कि छोटा से छोटा भी अगर काम हो तो हम वो भी करते नहीं। अगर हमें यह कहा गया स्वच्छ भारत मिशन के तहत कि आपको कचरा सड़कों पर नहीं फेंकना, आपको गंदगी कहीं नहीं फैलानी है, बट हम मानते हैं, हम गाड़ी में जा रहे हैं, कुरकुरे खाए, चिप्स का पैकेट बाहर फेंक दिया, कुरकुरे का पैकेट बाहर फेंक दिया, बोतल बाहर फेंक दी। हम, हम क्या कर रहे हैं? मेन जो क्वेश्चन आता है ना वो हमें खुद से आना चाहिए कि हम क्या कर रहे हैं। सरकार के ऊपर जिम्मेदारी 130 करोड़ की आबादी है, पर आपके ऊपर तो खुद की तो जिम्मेदारी है। आप खुद का तो दायित्व ले सकते हैं ना कि नहीं नहीं साहब, हाँ मैंने, मैं कम से कम देश के लिए बेहतर कार्य कर रहा हूं, मैं ये कर सकता हूं, मैं ऐसा कर सकता हूं। मैं ये नहीं कह रहा आप सोसाइटी को चेंज कर दोगे, पर आप अपने स्तर पे क्या बेहतर कर सकते हो, आप क्या अच्छा कर सकते हो। अभी बात आई भ्रष्टाचार की बात है, भ्रष्टाचार कौन फैला रहा है? हाँ, सरकार की तरफ से फोन आता है कि आप पैसे देना, कभी सरकार बोलती नहीं। हम, हम कहते हैं मेरे बच्चे का एडमिशन कर दो साहब, ये लो दस हजार रुपये नीचे से लो और पहले मेरे बच्चे का एडमिशन कर देना, ये काम कर दो, ये पैसे लो, मेरा काम पहले कर देना। शुरुआत तो हमने करी है ना, जैसा हम कहें, जैसा हम चल रहे हैं वैसा ही तो फिर लोग करेंगे, वैसा ही सरकारें काम करेंगी। तो आप दो ही मत ना, आप दे रहे हो इसलिए सामने वाला ले रहा है। आप अपना प्रॉफिट, आप अपना स्वार्थ देख रहे हो इसलिए आप भ्रष्टाचार कर रहे हो। आज अगर किसी को कहना यार तो क्यों भ्रष्टाचार करता है, छोड़ दे यार, मैं छोड़ दूंगा, पहले सब छोड़ दे फिर मैं छोड़ दूंगा। मतलब कहीं ना कहीं खोट हमारे अंदर भी है, हम में भी कमी है। और फिर मुझे संत कबीर का वो दोहा याद आता है कि मैं बुरा ढूंढन चला जग में और जब खुद को देखा तो मुझसे बुरा ना कोई। मुझे एग्जैक्टली याद नहीं, पर अर्थ ये है कि हम दुनिया में बुराइयां निकालते हैं, पर जब हम खुद की तरफ अग्रसर करें, अगर हम खुद को देखें तो हम में क्या बुराइयां हैं, हम में क्या अच्छाइयां हैं। तो खुद पे फोकस करें। सरकार पे इतने आरोप प्रत्यारोप लगना ये लोकतंत्र के एक बहुत अच्छी बात है, लोकतंत्र में लगने चाहिए। ठीक है, मैं डॉक्टर कलाम की बात को कोट करूंगा। डॉक्टर कलाम ने कहा था कि एक अच्छा विद्यार्थी वही है जो सवाल पूछे, और उन्हीं की बात को आगे बढ़ाते हुए मैं कहता हूं एक अच्छा नागरिक भी वही है जो सरकार से भी सवाल पूछे। विद्यार्थी की पहचान है वो शिक्षक से सवाल पूछे ज्यादा से ज्यादा, और एक अच्छे नागरिक की पहचान है कि वो सरकार से सवाल पूछे, पर सरकार के साथ साथ वो खुद से भी पूछे कि मैंने मेरे देश के लिए बेहतर बनाने के लिए क्या करा है। ओके, तो सरकारों ने अपनी तरफ से बहुत काम करा है। दरअसल सरकार ने इस तरह से निजी क्षेत्र की मुनाफा कमाने में मदद करी, तो समाजवादी लोग कह रहे हैं कि सरकार ने तो प्राइवेट सेक्टर को मुनाफा, प्रॉफिट देने का काम करा है। इसके अतिरिक्त मदद गरीबों की होनी चाहिए थी, लेकिन राज्य के हस्तक्षेप के फलस्वरूप एक नया मध्य वर्ग उठ खड़ा हुआ जो बगैर खास जिम्मेदारी के मोटी तनख्वाह सहित अन्य सुविधाओं को भोग रहा है। तो यहाँ पे क्या कहा गया कि सरकार की मदद किसको मिलनी चाहिए थी, गरीबों को मिलनी चाहिए थी, परंतु यहाँ पर तो सरकार की मदद से क्या हो गया, एक नया मध्यम वर्ग खड़ा हो गया जो बिना किसी जिम्मेदारियों के एक मोटी तनख्वाह उठा रहा है, अच्छा जीवन जी रहा है। इस अवधि में गरीबी में ज्यादा कमी नहीं आई, गरीबों का प्रतिशत कुल जनसंख्या में भले कम हुआ हो लेकिन उनकी संख्या में बढ़ोतरी हुई है। तो अब यहाँ पे इस अवधि में गरीबी में कोई ज्यादा कमी नहीं आई है कि भाई गरीबी कम हो गई है, हाँ उनके प्रतिशत में कुल जनसंख्या में भले ही कमी आई हो परंतु उनकी संख्या में बढ़ोतरी ही हुई है, मतलब इंक्रीमेंट ही हुआ है। ओके, तो इसी के साथ आज अपना ये लेक्चर जो है वो पूरा कंप्लीट। अब हम मुख्य परिणामों की बात करेंगे, मेजर आउटकम्स की बात करेंगे। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मेरे आर्ट्स के प्यारे बच्चों, अगर आपका कोई सजेशन हो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेंशन करें। और बच्चों आपको लेक्चर्स कैसे लग रहे हैं, क्या आप और सोच रहे हैं, कैसी आपकी ट्वेल्थ की तैयारी चल रही है, वो भी कमेंट बॉक्स में मेंशन करें। एक Learn and Share arts का TELEGRAM Channel है, उसको भी आप जरूर ज्वाइन करें बच्चों, ठीक है। उस पर आपको सभी इन्फॉर्मेशन समय समय पर मिलती रहेगी। और मैं सिर्फ इतना ही कहता हूं कि इस परिवार को, इस चैनल को बहुत दूर तक फैलाइए, जितना तक आप फैला सकते हैं वो करिए। ये भी आपका एक योगदान ही होगा कि भाई हम जो बच्चे को एजुकेशन नहीं मिल पा रही है वो उसको मिल पाए। बहुत सी बार जब कोचिंगों की बात आती है तो माँ बाप ये कहते हैं आर्ट्स की कोचिंग करेगा, अब बच्चों को समझ में नहीं आता, अब आपको पता आर्ट्स कितना डिफिकल्ट है, उनको नहीं समझ में आता, तो पर वो कम से कम घर बैठ करके एक अच्छे से पढ़ाई कर पाएंगे, ठीक है, अब फ्री ऑफ कॉस्ट बेहतरीन तैयारी कर पाएंगे। इसलिए आप उन लोगों तक पहुंचाइए, ये भी आपका एक देश में कंट्रीब्यूशन ही होगा बच्चों। और पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।